Hello everyone, welcome back to Shiksha career jobs YouTube platform. ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी की तरफ से। असिस्टेंट प्रोफेसर के परमानेंट पदों पे वैकेंसी है। ऑल इंडिया लेवल की ये जॉब है। सैलरी यहाँ पे जो है लेवल टेन सत्तावन हजार सात सौ जो है बेसिक सैलरी, जो प्रारंभिक बेसिक सैलरी होती है असिस्टेंट प्रोफेसर के यहाँ पर दी जा रही है। PHD असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए मैंडेटरी नहीं है। तो डिटेल्ड में जो है साधारण भाषा में जो है इस एडवर्टीजमेंट को हम यहाँ पर समझने वाले हैं। चैनल पर पहली बार आए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड साथ ही साथ हमारा फेसबुक पेज Shiksha career jobs, Telegram channel जिसमें आपको महत्वपूर्ण पीडीएफ मिल जाती है एंड हमारा इंस्टाग्राम जो है आप फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो, सबसे पहले जो है हम यहाँ पर आ, देख लेते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर लो में वैकेंसी है। सैलरी आप यहाँ पर लेवल टेन सत्तावन हजार सात सौ से लेकर एक लाख बयासी हजार चार सौ आपका ये बेसिक वेतन रहने वाला है। उसके साथ आपको जो भत्ते हैं जैसे कि महंगाई भत्ता है, डीए है, टीए टीपीटी है एंड साथ ही साथ एचआरए वगैरह मिलके जो है लगभग सेवेंटी टू थाउजेंड पर मंथ से भी ज्यादा आपकी सैलरी यहाँ पर बनने वाली है। कैटेगरी वाइज बाइफर्केशन जो है यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अच्छा, इकोनॉमिक्स में वैकेंसी है यहाँ पे and physical education and sports science में वैकेंसी है, केमिस्ट्री uh, में वैकेंसी है, जियोग्राफी में वैकेंसी है एंड फिजिक्स में जो है वैकेंसी है दो एंड पैडागोजिकल साइंस में वैकेंसी है यहाँ पे तीन, बिहेवियरल साइंस में वैकेंसी है दो, हिस्ट्री में वैकेंसी है यहाँ पे दो, एनवायरमेंटल साइंस में वैकेंसी है यहाँ पे दो, हिंदी में वैकेंसी है यहाँ पे एक, मैथमेटिकल साइंस में वैकेंसी है दो एंड मोलिकुलर बायोलॉजी में जो है वैकेंसी है यहाँ पे दो। सो, इसी प्रकार से स्टेटिक्स में वैकेंसी है यहाँ पे दो, जूलॉजी में वैकेंसी है, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में वैकेंसी है, मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म में वैकेंसी है। साथ ही यहाँ पे जो वैकेंसी है बिहेवियरल साइंस में वैकेंसी है असिस्टेंट प्रोफेसर का पीडब्ल्यूडी के लिए। अच्छा, कहां से ये वैकेंसी आई? ये वैकेंसी आई है कन्नूर यूनिवर्सिटी, जो कि स्टेट पब्लिक यूनिवर्सिटी है। 15 जून 2022 का ये नोटिफिकेशन है। अच्छा, कैसे आवेदन करना है? ऑनलाइन आपको यहाँ पर जो है आवेदन करना है। असिस्टेंट प्रोफेसर की JOBS है एंड रेगुलर बेसिस पे जो है ये वैकेंसी आप यहाँ पे क्लियरली जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं। अच्छा, अंतिम तिथि जो है आवेदन करने की जो है यहाँ पे द लास्ट डेट जो है आवेदन करने की वो 15 जुलाई 2022 है। तो लगभग जो है आपके पास लगभग मान के चलिए जो है तीन वीक से भी ज्यादा जो है आपके पास यहाँ पर जो है टाइम है, आप यहाँ पर आवेदन जो है कर पाएंगे। अच्छा, यहाँ पे आपका जो सिलेक्शन किस प्रकार से होगा, चूंकि यूनिवर्सिटी है तो यहाँ पे कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा, पहले आपको इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। अब किस तरीके से जो है यूनिवर्सिटी में शॉर्ट लिस्ट किया जाता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं कि जो शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया रहता है यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर का वो किस प्रकार से होता है। ठीक है, वो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। राइट, कैंडिडेट जो आउटसाइड स्टेट के होंगे वो भी जो है यहाँ पर जो आवेदन कर सकते हैं, लेकिन एज ए जो अदर कैटेगरीज है जनरल कैटेगरीज के रूप में आवेदन कर पाएंगे, राइट। सो यहाँ पे ये सारे सब्जेक्ट, यहाँ पे और सब्जेक्ट भी है जैसे कि अपॉइंटमेंट नोटिफिकेशन है, एसोसिएट प्रोफेसर की भी जो है वैकेंसी है, सब्जेक्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। एंड एसोसिएट प्रोफेसर को एक लाख इकतीस हजार चार सौ से दो लाख सत्रह हजार सौ रुपये लेवल थर्टीन आपका रहेगा, ये बेसिक सैलरी मिलेगी। अच्छा, यहाँ पे ऑफिशियल जो वेबसाइट का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अच्छा, यहाँ पे जो है मैं ELIGIBILITY क्राइटेरिया बता देता हूँ। जो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट है तो पचपन परसेंट अंकों के साथ मास्टर डिग्री होनी चाहिए। एंड यहाँ और यहाँ पे अगर आप जैसे कि आप अदर कैटेगरी से S C S T O B C दिव्यांगजन है तो पाँच परसेंट की छूट यहाँ पर आपको मिल जाती है। उसके साथ साथ आपका UGC या C S I R NET SET SLET या आपके पास PHD डिग्री होनी चाहिए तो आप आवेदन कर सकते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं होती है। अच्छा, Professor या Associate professor आप बनना चाहते हैं तो उसके लिए PHD मैंडेटरी होती है। एसोसिएट प्रोफेसर के लिए कम से कम आठ सालों का टीचिंग या रिसर्च एक्सपीरियंस और प्रोफेसर के लिए कम से कम दस सालों का टीचिंग या रिसर्च एक्सपीरियंस चाहिए होता है। अच्छा, यहाँ पे जो है जो सिलेक्शन का प्रोसेस है वो आपका यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट आपको किया जाएगा, ठीक है। ये Official website है कन्नूर यूनिवर्सिटी, यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, नोटिफिकेशन दिया गया है, क्वालिफिकेशन दिया गया है। तो जब हम यहाँ पे क्वालिफिकेशन देखेंगे तो आपको जो मैंने बताया वही यहाँ पे आपको मिलने वाला है। पचपन परसेंट अंकों के साथ, उसके साथ आपका जो आ, ये है आपका एसोसिएट प्रोफेसर के लिए। हम यहाँ पे अगर असिस्टेंट प्रोफेसर की बात करें तो यहाँ पे जो है आपको जो ELIGIBILITY क्राइटेरिया है वो सेम रहने वाला है। पचपन परसेंट अंकों के साथ पाँच परसेंट की छूट S C S T O B C को मिलेगी। एंड यहाँ पे जो है आपका NET सेट या जो PHD अगर है तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, राइट। सो इसी प्रकार से असिस्टेंट प्रोफेसर का आप यहाँ पर देख पाएंगे। जब आप यहाँ पे डाउनलोड करेंगे तो आपको यहीं पे मिलेगा, NET या PHD आपके पास होनी चाहिए, राइट। इसी प्रकार से जो है हम यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस जो है आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे जो है दिए गए हैं। एंड यहाँ आवेदन फीस देख लेते हैं। एप्लीकेशन जो फीस है वो तीन हजार रुपये, अरे इतनी ज़्यादा फीस जो है यहाँ पे है, और एक हज़ार रुपये एस सी एस टी और दिव्यांगजन के लिए। तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं आपके पास जो है अगर कोई दिक्कत प्रॉब्लम आती है तो हेल्पलाइन नंबर्स आपके पास है, ये आप कॉन्टैक्ट जो है यहाँ पर कर सकते हैं, राइट। सो अच्छा, मैं बता देता हूँ कि यूनिवर्सिटी में शॉर्ट लिस्ट आपको कैसे किया जाता है। जैसे आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे उसके बाद यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट आपको किया जाएगा। किन आधारों पे आपको यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट किया जाता है? ग्रेजुएशन की परसेंटेज के आधार पर, पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने एमफिल किया है, PHD के लिए तीस अंक एक्स्ट्रा दे दिए जाते हैं, NET विद जेआरएफ वालों को सात, NET को पाँच, सेट स्लेट वालों को तीन अंक, और रिसर्च पब्लिकेशन के लिए हर एक पब्लिकेशन के लिए दो अंक, मैक्सिमम दस, एंड टीचिंग एक्सपीरियंस के लिए जो है हर एक साल के लिए दो अंक दिए जाते हैं। अवार्ड के लिए जो है तीन अंक इंटरनेशनल या नेशनल, और स्टेट लेवल का अगर अवार्ड है तो दो अंक आपको दिए जाएंगे। इस प्रकार से जो है यहाँ पे 100 अंकों का आपका जो है ये बनने वाला है, जिसमें 80 अंक आपके एकेडमिक स्कोर, रिसर्च पब्लिकेशन 10 और एक्सपीरियंस 10, आउट ऑफ 100 आपको यहाँ पे जो है अंक दिए जाएंगे, उस आधार पे शॉर्टलिस्ट आपको यहाँ पर किया जाएगा। तो I hope ये वीडियो जो है आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो कैसी लगती है अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर दें। Thank you and.